पिछले पार्ट में हाओ चेन और उसके सभी साथी चारों टेंपल को गार्ड करने के लिए रेडी हो गए थे, लेकिन तभी हाओ चेन गॉड हेड से कहता है कि भले ही आपके पास में इसके लिए काउंटर मेजर्स हैं, लेकिन इसके बाद भी डिमन क्लैन केवल आपको ही हासिल करने के लिए यहाँ पर आए हैं, इसीलिए अच्छा होगा कि आप उनके सामने ना आए। तब इसके बारे में सुनकर गॉड हेड कहती है कि नेचर गॉडेस की इन सारी चीजों को मैं बर्बाद होते हुए कैसे देख सकती हूँ, क्योंकि आखिरकार इसकी जिम्मेदारी भी तो मेरी है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि हाओ चेन हान्यू के साथ में टेम्पल के तरफ निकल गया होता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक डीमन एक टेम्पल के सामने आ गया था, जिसे देख वो कहने लगता है कि यह टेम्पल तो सच में बहुत ही ब्यूटीफुल है और इसीलिए मैं भी इसे डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहता। लेकिन फिर इसके बाद हम देखते हैं कि वो इसके ऊपर अटैक करने के लिए अपने पियानो को रेडी कर लेता है और अब इसके पावर का यूज करके वो यहाँ के बैरियर के ऊपर अटैक करने लगा था। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि यहाँ के बहुत सारे बर्ड्स मारे जाते हैं, जिसे देख वो डीमन उसे कहता है कि तुम सभी इसके बारे में बिल्कुल भी चिंता ना करो। इसके बाद हम देखते हैं कि उसने फिर से अपने पावर का यूज करके यहाँ के बैरियर को डिस्ट्रॉय कर दिया था और अब इस तरह से वो इस टेम्पल को भी डिस्ट्रॉय करने के लिए इसके ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि हाओ चेन इसे प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर आ गया था और फिर उससे कहता है कि इसे डिस्ट्रॉय करना तो दूर की बात है, तुम इस टेम्पल को टच भी नहीं कर पाओगे। तब इसकी ऐसी बात सुनकर वो डीमन उससे कहता है कि आखिरकार तुम खुद को समझते क्या हो और ऐसा लगता है कि तुमको मरने की बड़ी जल्दी है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो इसकी आंखों की तरफ देखने लगता है और कहता है कि तुम जैसी आंखें तो मैंने पहले कभी भी नहीं देखी थी। लेकिन तभी अचानक से उसे ऐसा लगने लगता है कि इसकी आंखें तो डिमोनिक ड्रैगन की आंखें हैं और इसी वजह से इसके बारे में सोचकर वो काफी परेशान होने लगता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो इसके ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देता और फिर वो इसे अपने मारने के लिए पियानो का यूज करके अपने पावर से अटैक कर देता है। लेकिन हम देखते हैं कि हाओ चेन ने भी इसके अटैक से खुद को बहुत ही आसानी से बचा लिया था और फिर उसे कहता है तुम मुझे मार पाओगे या नहीं यह तो तुम्हारे ताकत के ऊपर डिपेंड करता है। अब इस तरह से यहाँ पर इन दोनों के बीच में बहुत ही शानदार तरीके से फाइट होने लगती है, जिसके दौरान हम देखते हैं कि दोनों अपने अपने पावर का यूज करके एक दूसरे के ऊपर अटैक करने लगे थे। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि डीमन का अटैक हाओ चेन के ऊपर भारी पड़ने लगता है, इसीलिए वो तुरंत इसके अटैक से बचने के लिए यहाँ से भागने लगता है। तब इसे देख वो डीमन उससे कहने लगता है कि अब क्या हुआ, अब इस तरह से तुम यहाँ पर क्यों भागने लगे। वहीं उधर हाओ चेन सोचने लगता है कि शायद इसके पियानो के पास में अनलिमिटेड अटैक पावर है, इसीलिए उसे जल्दी ही इसके बारे में कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो फिर कुछ समय के बाद खुद इसकी स्पिरिचुअल पावर खत्म हो जाएगी। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वो डीमन फिर से अपने पावर का यूज करके हाओ चेन के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देता है, जिसे देख हाओ चेन भी इसके अटैक से खुद को बचाने के लिए रेडी हो गया था और अब वो किसी तरह से इसके अटैक से बचते हुए इधर उधर भागने लगता है। लेकिन अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो डीमन भी इसके ऊपर काफी गुस्सा हो गया था और वो फिर से अपने बहुत सारे पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देता है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओ चेन भी अपने डबल ड्रैगन वाले पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन इसे देख वो डीमन भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गया था और फिर वो तुरंत अपने पावर का यूज करके इसके पावर को रोक देता है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि हाओ चेन इसके सामने से गायब होकर इसके पीछे आ गया था और फिर वो तुरंत अपने सूरा स्लैश के पावर का यूज करते हुए इसके ऊपर अटैक कर देता है।
अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो डीमन भी यहाँ पर नीचे गिर गया होता है, लेकिन फिर वो हंसते हुए हाओचेन से कहता है कि तुम्हें लगता है कि अगर तुम मेरे पियानो को डिस्ट्रॉय कर दोगे तो क्या इस तरह से तुम मुझे हरा पाओगे। अब इतनी बात कहने के बाद वो कहता है कि यह चीज तो मेरे स्पिरिचुअल पावर से बनी हुई है। और इसके बाद हम देखते हैं कि वो फिर से यहाँ की स्पिरिचुअल पावर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है और इसके अलावा वो अपने पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने की भी कोशिश करता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन भी फिर से किसी तरह से इसके अटैक से खुद को बचाने लगा था और कहने लगता है कि यह तो किसी भी सराउंडिंग एलिमेंट को एब्जॉर्ब कर सकता है और इसीलिए ऐसा लगता है कि इसकी स्पिरिचुअल पावर अनलिमिटेड है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो इतने आसानी से इसके सामने हार मानने वाला नहीं होता और फिर कहता है कि अब मुझे इसके बारे में जल्दी ही कुछ करना होगा। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वो डीमन फिर से अपने पियानो को जनरेट कर लेता है और फिर वो इसके पावर का यूज करके अटैक करते हुए कहता है कि मैं तो तुम्हारी आंखें निकाल लूंगा। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब इसका सामना करना हाओचेन के लिए काफी मुश्किल हो रहा था, क्योंकि वो डीमन अपने पावर का यूज करते हुए लगातार इसके ऊपर अटैक कर रहा था। इसके बाद हाओचेन कहने लगता है कि अब मुझे इसके बारे में ज्यादा देरी नहीं करनी चाहिए और मुझे किसी भी तरह से इसे परेशान कराना होगा ताकि इस तरह से मैं उसे डीमन गॉड के सील को अनलॉक करने के लिए मजबूर कर सकूं। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि वो डीमन लगातार अपने पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर रहा था और फिर उसे कहने लगता है कि अब तुम्हें क्या हो गया और तुम इस तरह से क्यों छुपने लगे। तभी हाओचेन भी इसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि क्या तुम्हारे पास में केवल यही पावर है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो डीमन थोड़ा सा परेशान होने लगता है, जिसके बाद हाओचेन इसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि शायद तुम्हारे पास में इसके अलावा कुछ भी नहीं है और ऐसा लगता है कि तुम तो नाइन्थ पिलर डीमन गॉड के सक्सेसर के रूप में कुछ भी नहीं हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर वो डीमन इसके ऊपर काफी गुस्सा हो जाता है और फिर वो इसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि तुमने क्या कहा। तो अब इस पर हाओचेन उससे कहता है कि तुम तो सच में काफी वीक हो। लेकिन अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो डीमन सच में इसके ऊपर काफी गुस्सा हो गया था और फिर वो उससे कहता है कि अब मैं जिंदा ही तुम्हारी आंखें तुमसे बाहर निकालने वाला हूँ। और अब इतनी बात कहने के बाद वो अपने डीमन सील को अनलॉक करने के लिए रेडी हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन भी खुद को बचाने के लिए एब्सोल्यूट डिफेंस का यूज करने लगा था, जिसे देख वो डीमन उससे कहता है कि क्या सच में तुम इससे खुद को बचा पाओगे। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि हाओचेन हान्यू से भी इसके ऊपर अपने पावर का यूज करने के लिए कहता है, जिसके बारे में सुनते ही हान्यू भी अपने लाइट ग्रेविटी के पावर का यूज करके इसे कैद कर लेता है और फिर इसी के साथ वो अपने ब्लैक डेजर्ट के पावर का भी यूज करने लगा था और उसे कहने लगता है कि तुम तो केवल इसी पावर में इतने बुरी तरह से फंस गए हो, लेकिन क्या इसके बाद भी तुम खुद को डीमन क्लैन का सक्सेसर बोलते हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर वो डीमन और भी ज्यादा गुस्सा हो गया था और इनसे कहता है कि मैं तुम दोनों को चीर दूंगा। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि वो अपने डीमन सील को अनलॉक कर लेता है और फिर कहने लगता है मैं अब तुम्हें दिखाऊंगा कि मेरी असली पावर क्या है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो डीमन पहले से भी बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया था और इसे देख ऐसा लग रहा था कि अब इसका सामना कर पाना हाओचेन और हान्यू के लिए काफी मुश्किल हो जाएगा। तभी वो डीमन इनसे कहने लगता है कि अब तुम तबाही देखने के लिए रेडी हो जाओ। तो अब इस पर हाओचेन भी उससे कहता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा और मैं तो इसी पल का बहुत समय से इंतजार कर रहा था।
इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन इसके सामने लॉ सील का यूज करने लगता है, जिसे देख वो डिमन उससे कहता है क्या सच में तुम्हें लगता है कि तुम इसका यूज करके मेरा कुछ कर पाओगे? पर तभी अचानक से हम देखते हैं कि उसकी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी इसके अंदर जाने लगती है, जिसके वजह से वो डिमन भी इसके बारे में कुछ नहीं कर पाता और कहने लगता है कि ये अचानक से क्या होने लगा। तो अब इस पर हाओचेन उससे कहता है कि यह तुम्हारे लिए फैंटेसी पैराडाइज का रिटर्न गिफ्ट है, जो कि जबरदस्ती तुम्हारे एबिलिटी को तुमसे अलग कर देगा। इसके बाद वो उससे कहता है कि अब अटैक करने की बारी मेरी है, और अब इतनी बात कहने के बाद वो इसी के पावर का यूज करके इसके ऊपर ही अटैक कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से वो डिमन भी काफी हैरान हो गया था और फिर वो इसके अटैक को रोकने के लिए कोशिश भी करता है, लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो इसके पावर के सामने कुछ भी नहीं कर पाता और इस तरह से आखिरकार वो यहाँ पर मारा जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन ने इसके इनहेरिटेंस क्राउन को ले लिया था और फिर कहता है कि यह लॉ सील तो डिमन के लिए सबसे बड़ी कमजोरी है। इसके बाद वो हानियू से कहता है कि ये इनहेरिटेंस क्राउन स्पिरिचुअल पावर के रिकवरी स्पीड को बढ़ा सकता है, जो कि टीम के अंदर सपोर्ट और ट्रीटमेंट के लिए बहुत ही बेस्ट है, और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम इसे एब्जॉर्ब कर लो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात मानकर हानियू भी इसे एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर वो इसके लिए हाओचेन को thank you भी कहता है। तो अब इस पर हाओचेन उससे कहता है कि वैसे तो हमने इस डीमन को मार दिया है, लेकिन इसके बाद भी हमें यहाँ के एनर्जी कोर को बंद करना होगा ताकि इस तरह से उन डीमन को ऐसा लगे कि यह टेम्पल डिस्ट्रॉय हो गया है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो तुरंत यहाँ के एनर्जी को बंद कर देता है, जिसे देख अबाव को लगता है कि विंड टेम्पल सच में डिस्ट्रॉय हो गया है और फिर वो अपने आदमी से पूछता है कि बाकी लोगों की प्रोग्रेस कैसी है। तो अब इस पर वो कहता है कि बाकी लोग भी टेम्पल के पास में पहुंच गए हैं और जल्दी ही वे सारे टेम्पल भी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। तो अब इसके बारे में सुनकर अबाव कहता है कि हमारा प्लान तो कामयाब होने वाला है। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना, और अगर आपने इसके पिछले पार्ट को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो भी जरूर देख लेना।